पंद्रह जुलाई को हर वर्ष नेशनल Plasticsurgery Day और World Plastic Surgery Day मनाया जाता है। Plasticsurgery के बारे में कई भ्रांतियां हैं कि plasticsurgery प्लास्टिक का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन plasticsurgery में प्लास्टिक से कोई लेना देना नहीं है। एक ग्रीक वर्ड है प्लास्टिकोस, इसका मतलब होता है टू मोल्ड। जैसे कुम्हार मिट्टी से खिलौने या अच्छी अच्छी चीज़ें बनाता है, वैसे ही एक plasticsurgeon हड्डी, मांस और मांसपेशियों से, त्वचा से अंग बनाने का कार्य करता है। तो इसका मतलब plasticsurgery में अंग और जो डैमेज हो जाते हैं उनको बनाने का काम होता है। और कुछ कंजेनाइटल एनॉमलीज होती हैं, जैसे कि हाथ की उंगलियों को जोड़े रहना, सिंडेक्टली कहते हैं, या एक्स्ट्रा अंगूठा हो, या कंजेनाइटली जो हाथ की पैरालाइज हो, या चोट लगने से ब्रैकियल प्लेक्सस की इंजरी हो जाए, या नर्व की इंजरी हो जाए, या हाथ की इंजरी हो जाए, वो plasticsurgery में आता है। Plasticsurgery में हम लोग बर्न का इलाज भी करते हैं। बर्न का मतलब जलने से लेकर बर्न का इलाज ठीक होने तक बर्न का इलाज किया जाता है। कभी-कभी हमारे पास मरीज़ बहुत देर से आते हैं जिनका कि बहुत ख़राब स्कार पड़ जाता है और हाथ या पैर गले में चिपक जाते हैं, तो उसका भी इलाज हम लोग plasticsurgery में करते हैं। दूसरा होता है क्रेनियोफेशियल। क्रेनियोफेशियल में जैसे कटे होठ है, कटा तालू है, या सर की कोई एनॉमली हो, हड्डी जुड़ गई हो, सर ना बढ़ पा रहा हो, क्रेनियोसाइनोस्टेसिस हो, इसकी हम इलाज करते हैं। फिर जैसे कैंसर है, कैंसर की surgery के बाद जब अंग निकाले जाते हैं, चेहरा निकाला जाता है, तो उसका <clears throat> उसकी surgery जो चेहरे का या कोई पार्ट निकाला गया या ब्रेस्ट निकाला गया या कहीं से भी मांस निकाला गया, उस मांस को दोबारा हम लोग निकालते हैं फ्री फ्लैप की वजह से या किसी भी फ्लैप कवर की वजह से कहीं से मांस ला के उसको ठीक करते हैं, वो भी plasticsurgery में आता है। Plasticsurgery में जैसे चेहरे में चोट लगने की वजह से जो भी कोई विकृति होती है या कट जाता है या फेशियल नर्व इंजरी हो जाती है या जबड़ा टूट जाता है, नीचे का जबड़ा टूट जाता है, ऊपर का जबड़ा टूट जाता है, आंखों के आसपास का ऑर्बिट में फ्रैक्चर होता है, तो इस फ्रैक्चर को भी हम plasticsurgery की विधि के द्वारा करते हैं। तो ये सब plasticsurgery में आता है। अब जैसे कि अब इसमें जो plasticsurgery से लोग कंफ्यूज करते हैं कि plasticsurgery में का मतलब cosmeticsurgery होता है। Cosmeticsurgery plasticsurgery का लगभग 25% होता है। Cosmeticsurgery में हम लोग जैसे किसी की नाक टेढ़ी है उसको नाक सीधी करना, या नाक दबी है नाक को उठाना, और rhinoplasty ये करते हैं। दूसरा होता है जैसे गंजेपन होता है, गंजापन जैसे, तो उसमें हम हेयर ग्राफ्टिंग करते हैं, पीछे सर के पीछे से बाल लेके, या पीछे बाल नहीं है तो सीने से बाल लेके, या दाढ़ी के या मूछों के बाल लेके भी हम लोग सर में लगा देते हैं। इसको हेयर ग्राफ्टिंग करते हैं, फॉलिकुलर हेयर ग्राफ्टिंग, एक एक करके बाल लगा के।
हम लोग बाल लगा के गंजेपन का इलाज करते हैं। इसी तरह से मोटापे का इलाज होता है, जब रिकंटूरिंग surgery, एब्डोमिनोप्लास्टी या ज़्यादा है तो लाइपोसक्शन करके हम फैट निकाल देते हैं। फिर ब्रेस्ट surgery होती है। ब्रेस्ट surgery में फ़ीमेल और मेल दोनों में ज़रूरत पड़ती है। फीमेल में अगर ब्रेस्ट बहुत बड़े हैं जिससे कि वजह से पीठ में दर्द होने लगता है या महिला नहीं चल पाती है, तो हम उसको कहते हैं रिडक्शन मैमोप्लास्टी। हम लोग ब्रेस्ट को छोटे करते हैं। और अगर किसी महिला के ब्रेस्ट बहुत छोटे हैं, उसको बड़ा करना है, उसको हीन भावना आ रही है, तो उसमें हम ब्रेस्ट इम्प्लांट देते हैं, उसको कहते हैं ऑगमेंटेशन मैमोप्लास्टी। इसी तरह से मेल में गायनेकोमेस्टिया होता है, बड़े बड़े ब्रेस्ट हो जाते हैं मेल में, तो उसको हम लाइपोसक्शन की और surgery के द्वारा उसकी विधि को विधि से हम लोग इसको ठीक करते हैं। फिर हमारा रो, रोल जो plasticsurgery का रोल है, जो भागीदारी है, इसमें plasticsurgery ट्रॉमा के केसेस में बहुत होती है। चोट लग गई, मांस हट गया या फ्रैक्चर हो गया, इसमें से मांस भी हट गया, तो हड्डी के डॉक्टर तो फ्रैक्चर बैठा देते हैं, लेकिन उसको मांस से जब तक फ्रैक्चर की साइड को कवर नहीं किया जाएगा, फ्लैप से कवर नहीं किया जाएगा, तब तक वो फ्लैप हील, फ्रैक्चर हील नहीं होगा और घाव भरेगा नहीं। तो वहाँ भी हम लोग का रोल आता है। इसमें help you educational and charitable trust जो है आपका, ये बहुत हेल्प मरीजों की इलाजों में हेल्प करता है और अक्सर मरीज ये लोग हमारे पास लाते हैं, जैसे कि गरीब मरीजों का भला करते हैं। धन्यवाद।